हरियाणा में सीएम कुर्सी को लेकर चल रहे घमासान के बीच भाजपा से गुरुग्राम के सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत ने सीएम पद की दावेदारी से पीछे हटने की घोषणा कर दी है। पंचकूला में हुई भाजपा की मीटिंग में AmitShah ने खुले मन से यह ऐलान कर दिया था कि भाजपा नायब सैनी के नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी और नायब सैनी ही फिर से प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे। शाह के बयान के बाद से राव इंद्रजीत ने अपने कदम पीछे खींच लिए हैं। हिसार में आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लेने पहुंचे तो पत्रकारों के द्वारा सवाल पूछे जाने पर कहा कि इसका फैसला हो चुका है, नायब सैनी ही अगुवाई करेंगे। इसके अलावा उन्हें बार-बार राज्य मंत्री बनाए जाने पर उनका दर्द छलक गया। इसके अलावा भाजपा के अंदर चल रही गुटबाजी वाली बात पर मुहर लगाते हुए सबको चौंका दिया। गुटबाजी वाली बात पर उन्होंने यह तक कह दिया कि अभी तो यह गुटबाजी और बढ़ेगी। जब राव इंद्रजीत पत्रकारों से बात कर रहे थे तब उनसे तीन अहम सवाल पूछे गए। चलिए जानते हैं वो तीन सवाल कौन से थे और उन सवालों का राव इंद्रजीत ने क्या जवाब दिया। सबसे पहले सवाल उनसे पूछा गया कि वह भाजपा के सीनियर नेता है, उनके समर्थक चाहते हैं कि वह मुख्यमंत्री बने। इसके जवाब में राव इंद्रजीत ने कहा, यह पार्टी का फैसला होता है। पिछले दिनों पंचकुला में मीटिंग में शाह आए थे, उन्होंने फैसला कर लिया कि नायब सैनी के नेतृत्व में ही विधानसभा का चुनाव लड़ा जाएगा, तो यह फैसला हो चुका है। उनसे दूसरा सवाल पूछा गया कि आपको कैबिनेट मंत्री भी नहीं बनाया गया, राज्य मंत्री का ही दर्जा दिया गया। इस पर राव ने कहा, जी हां, रोष तो है ही, सबसे पुराना बार-बार राज्य मंत्री बनने वाला कोई है तो वो शायद मैं ही हूं। तीसरा सवाल उनसे भाजपा में गुटबाजी को लेकर पूछा गया। उनसे पूछा गया कि भाजपा में गुटबाजी हो रही है, गुरुग्राम में आपको इसका सामना करना पड़ा। इस सवाल का जवाब देते हुए राव ने कहा, हर पार्टी में थोड़ी बहुत होती है। चौंतीस साल मैंने कांग्रेस में गुजारे, वहां भी गुटबाजी का शिकार रहा, यहां पर भी गुटबाजी हो रही है। BJP नई पार्टी है, जैसे और टाइम गुजरेगा हरियाणा में और गुटबाजी उभर कर आएगी। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में गुरुग्राम लोकसभा सीट से राव इंद्रजीत ने कांग्रेस के प्रत्याशी राज बब्बर को हराकर छठी बार सांसद बने। चुनाव में जीत के बाद राव इंद्रजीत ने समर्थकों को संबोधित किया, जिसमें उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि हरियाणा के इलेक्शन के लिए हमने तैयारी करनी है, जो हमसे रूठ गया उसे मनाना है, दक्षिणी हरियाणा के जरिए ही सत्तासीन होना है, हमें संगठित होकर मजबूत रहना है। इस संबोधन में सत्तासीन होने वाली बात को मुख्यमंत्री कुर्सी से जोड़कर देखा गया। उनके इस बयान के बाद हिसार की यादव सभा की ओर से मांग की गई कि राव इंद्रजीत को मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए।
आपको बता दें कि राव इंद्रजीत के पिता राव बीरेंद्र सिंह प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और वो दक्षिणी हरियाणा से एकमात्र ऐसे नेता थे जो मुख्यमंत्री बने। उनके बाद से अभी तक दक्षिणी हरियाणा से कोई भी नेता मुख्यमंत्री पद तक नहीं पहुंचे हैं। गौरतलब है कि दक्षिणी हरियाणा में कुल चौदह सीटें आती हैं, जिसमें से ग्यारह सीटें यादव बाहुल्य है। दक्षिणी हरियाणा ही सूबे की राजनीति का केंद्र रहा है। राव बीरेंद्र सिंह के बाद से उनके बेटे राव इंद्रजीत उनकी राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं।